Hello friends, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, हम यहां पे rajasthan history का अध्ययन कर रहे थे। हमने पहली क्लास अपलोड कर दी थी। पार्ट वन के अंदर हमने rajasthan history के सोर्सेस के बारे में देखा था और उसके साथ ही हमने rajasthan history में कालीबंगा सभ्यता के बारे में पढ़ा था। ठीक है, आज जो है हम स्टार्ट करेंगे आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता के बारे में हम डिटेल में याद करेंगे। सारी चीजें मैं आपको इसी वीडियो के दौरान ही याद करा दूंगा। आपको केवल बस सुनना है, सुनने मात्र से आपको सारी चीजें याद हो जाएगी। तो हम बात कर रहे हैं मित्रों आहड़ सभ्यता के बारे में। आहड़ सभ्यता का जो उद्गम है वो कहाँ पे है? उदयपुर में है। जो आहड़ सभ्यता है उसका उद्गम स्थल है उदयपुर, ये याद रखिएगा। दूसरा, आहड़ सभ्यता कौन सी नदी के किनारे पे विकसित हुई? तो आहड़ सभ्यता आयड़, बेड़च या बनास नदी के किनारे पे विकसित हुई थी। कोई भी सभ्यता के बारे में अगर आप पढ़ोगे तो आपको ये ध्यान होना चाहिए कि जो सभ्यताएं हैं वो कोई ना कोई जो है नदी के किनारे पे ही विकसित होती है। तो जो आहड़ सभ्यता है दोस्तों वो कौन सी नदी? आयड़ नदी या उसी को हम बेड़च नदी या उसी को हम बनास नदी भी कहते हैं। तो यह जो आहड़ सभ्यता है उदयपुर में आयड़, बेड़च या बनास नदी के किनारे पे विकसित हुई थी। फिर हम बात करते हैं इस सभ्यता से हमें ताम्रकालीन सभ्यता के अवशेष मिलते हैं, यानी कि तांबे के अवशेष हमें इस सभ्यता से प्राप्त होते हैं दोस्तों। ये बात भी आपको याद रखनी है। तांबे के अवशेष हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तांबे की वस्तुएं कहां से प्राप्त हुई है या कौन सी सभ्यता से प्राप्त हुई है, तो आप बोलोगे आहड़ सभ्यता। और ये आहड़ सभ्यता उदयपुर में बनास नदी या बेड़च नदी के किनारे पे है। फिर हम बात करते हैं आहड़ सभ्यता के उपनाम के बारे में कि आहड़ सभ्यता को हम और किन नाम से जानते हैं। तो आप कह सकते हो बनास संस्कृति या मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है। आहड़ संस्कृति या बनास संस्कृति बोल सकते हो, उसके साथ ही मृतकों के टीले के नाम से भी आहड़ सभ्यता को जाना जाता है। तो अभी तक हमने मित्रों आहड़ सभ्यता के बारे में तीन चीजों पे डिस्कस किया है। पहला हमने देखा कि आहड़ सभ्यता उदयपुर सिटी के अंदर है।
बनास या बेड़च नदी के किनारे पे विकसित हुई है, इसीलिए ही इसको बनास संस्कृति या आहड़ संस्कृति के नाम से भी हम जानते हैं। तीसरी बात हमने देखी कि यहाँ से हमें तांबे के अवशेष प्राप्त हुए हैं। आहड़ सभ्यता से हमें तांबे के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ठीक है, आगे देखो, इसके प्राचीन नाम की अगर बात की जाए तो ताम्रवती नगरी और अघाटपुर के नाम से भी हम जानते हैं। हम बात कर रहे हैं दोस्तों आहड़ सभ्यता, तो आहड़ सभ्यता का जो प्राचीन नाम है यानी कि पहले आहड़ सभ्यता को अघाटपुर या ताम्रवती नगरी भी कहते थे। आहड़ सभ्यता का उत्खनन करता, कोई भी सभ्यताएं जब आप याद करो तो उसके बारे में तीन चीजें तो कॉमन है, आपको याद होनी ही चाहिए। पहली चीज कि वो कौन सी नदी के किनारे विकसित हुई, तो आपको वो याद होना चाहिए। दूसरी कि वो कौन सी जगह पे है, कौन से शहर पे है, वो याद होना चाहिए। और तीसरा कि वो कौन से, उसका उत्खनन किसने किया, यानी कि उसको खोजा किसने है। ठीक है, तो ये तीन चीजें एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। तो मैंने आहड़ संस्कृति या आहड़ सभ्यता के बारे में आपको बता दिया। यह आयड़ या बेड़च नदी और उदयपुर में इसके उत्खननकर्ता कौन है दोस्तों? पंडित अक्षय कीर्ति व्यास। पंडित अक्षय कीर्ति व्यास के द्वारा 1953 में सर्वप्रथम आहड़ सभ्यता का उत्खनन किया गया। यानी कि पंडित अक्षय कीर्ति व्यास वो है दोस्तों जिन्होंने 1953 के अंदर आहड़ सभ्यता का उत्खनन किया, आहड़ सभ्यता की खोज की थी। फिर हम बात करते हैं रतन चंद्र अग्रवाल। तो पहले उत्खननकर्ता की अगर हम बात करते हैं तो वो है पंडित अक्षय कीर्ति व्यास। दूसरे हैं 1954 में रतन चंद्र अग्रवाल, जिसको हम आरसी अग्रवाल के नाम से भी जानते हैं। तो प्रथम उत्खननकर्ता कौन है? पंडित अक्षय कीर्ति व्यास। दूसरे 1954 में आरसी अग्रवाल के द्वारा धूलकोट, जो कि स्थानीय टीला था, उसको खोजा गया है। आरसी अग्रवाल ने क्या खोजा है? यहाँ पे एक टीला खोजा है, एक धूल, उस टीले का नाम है धूलकोट, 1954 में खोजा है। ये बात क्लियर हो गई आपको। आगे देखो, आहड़ सभ्यता की विशेषताओं के बारे में मैं अगर आपसे बात करूं कि आहड़ सभ्यता कहां पे विकसित हुई है, तो उपकरण व औजार बनाने वाले स्फटिक पत्थर हमें यहां से प्राप्त हुए हैं। यानी कि अब मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप किस तरीके से ये आइडेंटिफाई कर पाओगे कि यह आहड़ सभ्यता है, क्योंकि वहां से हमें किस तरह की से जो चीजें प्राप्त हुई है हम उन सब चीजों के बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमें उपकरण व औजार बनाने वाले स्फटिक पत्थर प्राप्त हुए हैं। तांबे व लोहे के उपकरण मिले हैं हमें यहां से। तो आहड़ सभ्यता से आपको याद रखना है तांबे और लोहे के उपकरण प्राप्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट जो चीज प्राप्त हुई है उसके बारे में सुनना, मृद भांड के प्रमाण मिले हैं दोस्तों। मृद भांड के जो प्रमाण है हमें वो एकमात्र आहड़ सभ्यता से ही प्राप्त हुए हैं। मकान अधिकांश यहाँ पे कच्ची ईंटों के और आयताकार मकान बने हुए प्राप्त हुए हैं। कच्ची ईंटों के मकान और आयताकार मकान हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। सामूहिक भोजन की व्यवस्था हमें यहाँ पे मिलती है। एक ही घर में छह चूल्हे मिले हैं, जिससे हमें ये ज्ञात होता है कि आहड़ सभ्यता में सामूहिक भोजन की व्यवस्था भी थी, क्योंकि एक ही घर से एक चूल्हा मिल सकता है। छह चूल्हे मिलने का कारण है कि यहाँ पे सब साथ में मिलकर बैठकर खाना बनाते हैं और खाते हैं। तो सामूहिक भोजन प्रणाली या सामूहिक भोजन व्यवस्था का प्रमाण आहड़ सभ्यता से, जो कि आयड़ या बेड़च नदी के किनारे पे उदयपुर सिटी से हमें प्राप्त हुआ है। और सर्वप्रथम 1953 में अक्षय कीर्ति व्यास के द्वारा उत्खनन किया गया। सेकंड 1954 में आरसी अग्रवाल ने धूलकोट नामक स्थान की खोज की है दोस्तों। क्लियर है? आगे देखो, अनाज रखने के लिए मृद भांड, जो यहाँ पे मैंने आपको बताया था अभी कि हमें यहाँ से मृद भांड प्राप्त हुए हैं, उन मृद भांडों में दोस्तों अनाज रखने का कार्य होता था, यानी अनाज को स्टोर करने के लिए मृद भांड का प्रयोग होता था। और इस तरह के मृद भांड हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। तो ये आपको याद रखना है कि जो आहड़ सभ्यता है यहां से हमें मृद भांड प्राप्त हुए हैं और इन मृद भांडों में हम क्या रखते थे? अनाज रखते थे। क्लियर? उसके बाद देखो, यहां से हमें छह तांबे की मुद्राएं प्राप्त हुई है दोस्तों। आहड़ सभ्यता से हमें छह तांबे की मुद्राएं प्राप्त हुई है, जिसे जो यूनानी मुद्राएं प्राप्त हुई है। और कहां से? ये सारे के सारे छह मुद्राएं हमें धूलकोट नामक स्थान से प्राप्त हुआ है। ये पूछा जाता है दोस्तों बार बार कि ये धूलकोट नामक स्थान किस सभ्यता से है, या इस धूलकोट स्थान का संबंध किस सभ्यता से है, या यह धूलकोट जो हमें स्थान मिला है ये किस सभ्यता की विशेषता है? तो ये है आहड़ सभ्यता की, जिसकी खोज 1954 में आरसी अग्रवाल के द्वारा किया गया था। तांबे का सबसे बड़ा उद्योग जो है हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुआ है। आपसे पूछा जा सकता है कि तांबे से बने हुए सब सर्वाधिक उपकरण, तांबे के बने हुए सर्वाधिक उपकरण, तांबे का उद्योग हमें किस सभ्यता की देन है? तो आपका आंसर होना चाहिए आहड़ सभ्यता की देन है। तांबे गलाने की भट्टी, जो तांबा होता है दोस्तों, उसको गलाने की हमें एक भट्टी प्राप्त हुई है और वो भट्टी हमें कहाँ से मिली है? वो भट्टी भी हमें आहड़ सभ्यता जो कि आयड़ या बेड़च या बनास नदी के किनारे पे विकसित हुई थी दोस्तों। ठीक है, तांबे के उपकरण, तांबे के अस्त्र शस्त्र। तो एक बात आप ये बात समझ लो कि जो ये आहड़ सभ्यता है, यहाँ की जो प्रजा थी, जो जनजाति थी, वो तांबे के उपकरण बनाने में माहिर थी, क्योंकि उन्होंने तांबे को खोजा था, तांबे का ही उपकरण वो बना सकते थे, तांबे के बारे में उनको पूरी जानकारी थी। ठीक है, तो तांबे का सबसे बड़ा उद्योग आहड़ से प्राप्त हुआ है। टेराकोटा पद्धति से निर्मित जो बैल है, बनासियन बुल की संज्ञा दी गई है, वो बैल भी हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुआ है। चक्रकूप पद्धति से क्या होता था, पानी सुखाने की यह एक विधि है दोस्तों। जैसे बारिश होती थी तो बारिश का पानी जब घर में आ जाता था तो उस पानी को सुखाने के लिए चक्रकूप पद्धति, जो कि एक वैज्ञानिक पद्धति है दोस्तों, उस पद्धति का उस समय में यूज किया जा रहा था। तो आप समझ सकते हो आहड़ सभ्यता के जो लोग हैं वो बहुत ही ज्यादा एडवांस थे। जैसे मैंने आपको कल कालीबंगा सभ्यता पढ़ाया था और उसमें मैंने आपको बताया था कि शल्य चिकित्सा के प्रमाण मिले हैं, क्योंकि कालीबंगा सभ्यता से हमें एक खोपड़ी मिली थी जिसके अंदर छह छिद्र थे, जिससे हम ये ज्ञान कर सकते हैं या जिससे हम ये अनुमान लगा पाए कि कालीबंगा सभ्यता में शल्य चिकित्सा का ज्ञान भी था। तो उसी तरीके से जो चक्रकूप पानी निकालने की विधि है उसका प्रयोग आहड़ सभ्यता में भी किया गया है मित्रों। तो अब एक बार मैं आपको पूरा रिवीजन करा देता हूं कि हमने अभी क्या-क्या पढ़ा। आहड़ सभ्यता के बारे में हमने डिस्कस किया, जो सभ्यता विकसित हुई उदयपुर में, आहड़ आयड़ या बेड़च नदी के किनारे या बनास नदी के किनारे पे विकसित हुई थी दोस्तों। यह एक जो है सुव्यवस्थित सभ्यता आप कह सकते हो। यहाँ से हमें तांबे के सबसे ज्यादा उपकरण प्राप्त हुए हैं। लेकिन एक बात याद रखना, ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी कहा जाए तो वो गणेश्वर सभ्यता है, जो कि कांतली नदी के किनारे सीकर में है दोस्तों। वो सभ्यता है गणेश्वर सभ्यता, जो ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी, यानी कि पूरे भारत के अंदर ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो वो है गणेश्वर सभ्यता, जो कि कांतली नदी के किनारे सीकर में स्थित है। मैं अभी आपसे बात कर रहा हूं कौन सी आहड़ सभ्यता के बारे में। आहड़ सभ्यता में तांबे के सबसे ज्यादा उपकरण आपको प्राप्त हुए हैं, तांबे के उद्योग यहाँ पे प्राप्त हुए हैं, तांबे के अस्त्र शस्त्र हमें आहड़ सभ्यता से ही प्राप्त हुए हैं। उसके साथ ही तांबा गलाने की जो भट्टी है, तांबा गलाने की भट्टी भी हमें यहाँ आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुई है। आहड़ सभ्यता की खोज किसने की है? तो आहड़ सभ्यता की खोज 1953 में किसने की है? पंडित अक्षय कीर्ति व्यास ने की है। और 1954 में धूलकोट नामक स्थान की खोज किसने की? आरसी अग्रवाल ने की। धूलकोट के बारे में कहा जाता है यह मृतकों का टीला है। इस टीले को सात बार खोजा गया है और सात बार दफनाया गया है, यानी कि यह सभ्यता सात बार उलट पुलट हो चुकी है दोस्तों। कौन सी? आहड़ सभ्यता। और धूलकोट की खोज आरसी अग्रवाल ने 1954 में किया है दोस्तों। ठीक है, उसके बाद देखो इसके आहड़ की हम प्राचीन नाम की बात करें तो अघाटपुर और ताम्रवती नगरी के नाम से जाना जाता है। आहड़ सभ्यता का उत्खनन हमने देख लिया, पंडित अक्षय कीर्ति व्यास और दूसरे हैं आरसी अग्रवाल। अब हम बात करते हैं कि हमें यहाँ से क्या-क्या चीजें मिली थी आहड़ सभ्यता से। तो हमें यहाँ से उपकरण वो औजार जो कि स्फटिक पत्थर से बने हुए थे वो प्राप्त हुए। तांबे और लोहे के उपकरण हमें यहाँ से प्राप्त हुए। मृद भांड प्राप्त हुए हैं। मृद भांड में अनाज रखने का काम आता था। दोस्तों अभी जैसे हम अनाज को घर में स्टोर करने के लिए हम ड्रम का यूज करते हैं, तो उस समय आहड़ सभ्यता में अनाज को स्टोर करने के लिए मृद भांड का प्रयोग किया जाता था। मिट्टी के बने हुए गोरे और काले कलर के ये मृद भांड होते थे। इन मृद भांडों के अंदर अनाज को रखा जाता था। ठीक है, समझ में आ गया आपको? फिर आगे देखो, यहाँ पे अधिकांश जो हमें मकान प्राप्त हुए हैं वो कच्ची ईंटों वो आयताकार मकान है। सामूहिक भोजन व्यवस्था के हमें प्रमाण मिलते हैं और हमें इसके साथ ही ये प्राप्त होता है कि यहाँ पे एक ही घर से हमें छह चूल्हे मिले हैं। उन चूल्हों से हमें ये ज्ञात हो रहा है कि जो आहड़ सभ्यता है दोस्तों, यह एक सामूहिक भोजन व्यवस्था वाली व्यवस्था वाली सभ्यता मानी जा रही है। ठीक है, इसके साथ ही अनाज रखने का मृदभांड हो गया और छह तांबे के यूनानी मुद्राएं हमें धूलकोट नामक स्थान से प्राप्त हुई है। उसके बाद अगर हम बात करें तांबा गलाने की भट्टी, ये क्वेश्चन बार बार आपसे रिपीट हुआ है और पूछा गया है कि तांबा गलाने की जो भट्टी है वो हमें कहाँ से मिली है। तो तांबे गलाने की जो भट्टी है वो हमें गणेश्वर नहीं, वो हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुई है दोस्तों, ये याद रखना। तांबा गलाने की भट्टी आहड़ सभ्यता से और तांबे के कुल्हाड़ी भी हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त हुई है। आहड़ सभ्यता के जो लोग हैं वो तांबे की धातु से परिचित थे दोस्तों। ठीक है, उसके बाद यहां से हमें चक्रकूप पद्धति से पानी निकालने की व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलती है। ज्वार व चावल के कृषि का प्रमाण मिलता है। टेराकोटा पद्धति से निर्मित जो बनाशियन बुल है उसकी संज्ञा दी जाती है दोस्तों, वो भी हमें यहीं से प्राप्त होता है आहड़ सभ्यता से। तो दोस्तों आज हमने rajasthan history के अंदर आहड़ सभ्यता का पूरा डिटेल में एनालिसिस किया है। आपको कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। नोट्स पाने के लिए मेरे हैंड रिटन नोट्स बने हुए हैं, वो नोट्स पाने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, मैं आपको ये सारे नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। लेकिन आप दो बार इस वीडियो को सुन लोगे तो भी आपको सारी चीजें जो है वो याद हो जाएगी। कल हम नए चैप्टर के साथ में मिलेंगे दोस्तों। आज की क्लास को यहीं कंप्लीट करते हैं। Thank you, have a nice day, bye bye.